जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सांवले लोग कैसे रंग की लिपस्टिक लगाएँ जो कि वो बहुत ही खूबसूरत और आकर्षक लगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको इसके लिए बहुत सारे टिप्स देने वाली हूँ और बहुत सारे कलर मैं आपको बताने वाली हूँ जिनको लगा करके कोई भी, यदि आपका रंग सांवला है या आप ज़्यादा डार्क रंग के हैं, काले रंग के हैं, तो भी आपके फेस के ऊपर जो कलर मैं बताने वाली हूँ बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगने वाले हैं और इससे आपका फेस और आपके होंठ बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगने वाले हैं और आपके फेस के ऊपर एक अद्भुत सी चमक दिखाई पड़ेगी। कितना भी काला रंग है आपका, कितना भी सांवला रंग है, गेहुआ रंग है या बहुत गोरे हैं, बहुत गोरे लोग तो कैसा भी कलर लगा लेते हैं लिपस्टिक का, उनके ऊपर सब अच्छा लगता है। लेकिन समस्या होती है सांवले और डार्क रंग के लोगों को। तो आज मैं बताने वाली हूँ कि आपको कौन से कलर चूज करने हैं जिनसे कि आप बहुत ज़्यादा स्मार्ट और खूबसूरत दिखेंगी और गोरे लोगों से कहीं ज़्यादा सुंदर आप दिखने वाली हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि सांवले और डार्क कलर के लोग यानी काले और सांवले लोग किस कलर की लिपस्टिक लगाने से बचें। तो जिनका कलर बहुत ज़्यादा डार्क है या जिनका कलर सांवला है, वो लोग बहुत लाइट कलर की लिपस्टिक बिल्कुल मत लगाइए। जैसे कि बेबी पिंक या स्किन कलर या जैसे होता है बहुत ज़्यादा लाइट ऑरेंज या बिल्कुल बहुत लाइट मैट कलर, इस टाइप के कलर लगाने से आप बिल्कुल बचिए। चॉकलेटी कलर, कॉफ़ी कलर, ये सारे कलर आप बिल्कुल भी मत लगाइए अपने होठों के ऊपर, क्योंकि इस तरह के कलर लगाने से आपका जो रंग होता है वो और ज़्यादा डल महसूस होता है। ज़्यादा इस टाइप के बुझे बुझे कलर और फीके फीके कलर लगाने से होठों का कलर तो ज़्यादा डार्क महसूस ही होता है, साथ में चेहरे का कलर भी दब जाता है और आप ज़्यादा काले या सांवले दिखने लगते हैं और चेहरे की चमक फीकी लगने लगती है। तो ये कलर लगाने से आप बिल्कुल बचिए, बिल्कुल भी आप इस तरह के कलर यूज मत करिए। अब आपको कलर लगाने कौन से हैं और कैसे लगाने हैं, तो देखिए, आप जो नेचुरल पिंक लिपस्टिक आती है उसको आप लगाइए, येलो कलर में आती है और उसको लगाने के बाद में हल्का सा गुलाबी कलर छोड़ती है, तो उसको आप लगाइए, लेकिन उससे पहले अपने होठों की अच्छी तरीके से आउटलाइन बनाइए। सबसे मेन चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, अपने होठों को हमेशा साफ़ सुथरा रखिए। होठों को ब्रश करते समय एक दो बार ब्रश होठों के ऊपर चला दीजिए, जिससे कि आपकी डेड स्किन होठों पे कभी जमा नहीं हो पाएगी, आपके होंठ हमेशा चिकने बने रहेंगे। और होठों पर मैंने कई वीडियोस दी हैं, मेरी प्लेलिस्ट माई होम रेमडीज़ में जाके आप देख सकते हैं।
यहाँ पर मैं लिपस्टिक की बात कर रही हूँ तो लिपस्टिक के ही बारे में बता रही हूँ। तो होंठ, अब आपके लिपस्टिक लगाने से पहले होंठ एकदम साफ़ होने चाहिए, अच्छी तरीके से आउटलाइन बनाइए, उसके बाद में आप अपने होंठ पर नेचुरल पिंक कलर भरिए। आप देखेंगे बहुत प्यारा लगेगा आपके ऊपर। लेकिन हमेशा ध्यान रखिए, आप लिप लाइनर जो भी यूज करेंगे अपनी आउटलाइन बनाने के लिए होंठों के, हमेशा मैरून कलर का लिप लाइनर यूज करिए। मैरून इन द सेंस बहुत डार्क मैरून नहीं, जो रेडनेस लिए हुए हो, यानी कि डार्क लाल हो। जैसे कि ये मेरा रेड कलर दिख रहा है तो ये रेड है, एक जो इससे डार्क आता है थोड़ा सा ब्लैकनेस लिए हुए है, लेकिन एकदम ब्लैक नहीं, थोड़ा सा इससे डार्क होगा जिस कलर की मैंने बिंदी लगा रखी है। तो इस तरह का मैरून कलर आप लीजिए आउटलाइन बनाने के लिए लिप लाइनर, और उससे अपने होंठ की आउटलाइन बनाइए, उसके बीच में आप नेचुरल पिंक कलर भरिए। इसके अलावा आपको रेड कलर, जो ये रेड कलर है ये इतना सुंदर कलर है, ये रेड कलर सभी के ऊपर बहुत ज़्यादा खिलता है। चाहे आप बहुत गोरे हैं, चाहे आप गेहुए रंग की हैं, चाहे आप सांवली हैं या आप बहुत काली हैं, ये वाला रेड कलर लिपस्टिक का हर किसी के ऊपर बहुत खिलता है। और ये रेड कलर लगाने से आपके चेहरे का रंग बहुत ज़्यादा निखर के आता है, बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है, साफ़ लगता है। अगर आप सांवली हैं, इस कलर को आप लगाएंगी तो आपका चेहरा और ज़्यादा साफ़ लगेगा। तो ये रेड कलर सभी को सूट करता है, सभी लोग इसको लगाएं, बहुत प्यारा लगता है। डार्क ऑरेंज कलर, वो इससे थोड़ा सा उसमें रेडनेस कम होगी, ऑरेंज पना यानी नारंगी पना ज़्यादा होगा, वो कलर आप लगाइए, लेकिन आउटलाइन के साथ। जैसे मैंने बताया कि लिप लाइनर से पहले होठों की अपने आउटलाइन बनाइए। आउटलाइन हमेशा आप कोई भी कलर भरिए लिपस्टिक का, लेकिन आउटलाइन आप मैरून कलर से ही बनाएंगी और उसके अंदर आप ये कलर या डार्क ऑरेंज कलर को भरिए, आप देखेंगे बहुत ज़्यादा आपके ऊपर सूट करेगा और बहुत ज़्यादा प्यारा लगेगा। गुलाबी कलर, जैसा कि अभी मैंने लगा रखा है अपने होठों के ऊपर, इस कलर की लिपस्टिक आप लगाइए, आप देखिए आपका फेस बहुत ज़्यादा प्यारा लगेगा। ऑरेंज कलर, रेड कलर, ये गुलाबी कलर, उसके अलावा मैरून कलर, मैरून जिस कलर की मैंने बिंदी लगा रखी है, ये कलर भी एक ऐसा कलर होता है जो कि हर स्किन को सूट करता है, हर कलर पे सूट करता है। तो ये सारे कलर आप लगाइए, आप देखेंगी आपके चेहरे पर आपकी उम्मीद से कहीं ज़्यादा बेहतर निखार और आकर्षण आपको दिखेगा और नई चमक दिखेगी। आप देखेंगे आपका जो फेस का कलर है, ये सारे कलर की लिपस्टिक लगाने से और ज़्यादा साफ दिखता है और आप बहुत ही खूबसूरत दिखेंगी। आपके अंदर एक नया आत्मविश्वास जगेगा, क्योंकि जब कभी हम कोई भी चीज़ लगाने से, कोई भी ड्रेस पहनने से खूबसूरत दिखते हैं तो हमारे अंदर आत्मविश्वास अपने आप ही जागृत हो जाता है। तो आप ये सारे कलर यूज करके देखिए, आप बहुत प्यारी लगने वाली हैं, क्योंकि हर इंसान अपने आप में खूबसूरत होता है। गोरा या काला होने से कोई सुंदर या बदसूरत नहीं होता। बस ज़रूरत होती है कि हम उसको किस तरीके से मैनेज कर सकते हैं अपनी ब्यूटी को, किस तरीके से अपनी ब्यूटी को हम संभाल के रख सकते हैं। तो आप ये सारे कलर यूज करके देखिए, आप देखिए बहुत ज़्यादा आकर्षक और खूबसूरत लगने वाली हैं।
वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। नमस्कार, धन्यवाद।